चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले डोरंडा कोषागार से एक करोड़ 35 लाख की निकासी मामले में लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की सजा और 60 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। बड़ी खबर है कि चारा घोटाले के पाँचवें केस डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी में बिहार के पूर्व सीएम और आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को सोमवार को सजा सुना दी गई। रांची में सीबीआई के विशेष जज एस के शशि ने सजा का ऐलान किया। इस दौरान केस से जुड़े सभी लोग कोर्ट में मौजूद रहे। इस मामले में लालू प्रसाद यादव समेत 38 लोगों को 15 फरवरी को ही दोषी करार दिया गया था और कोर्ट ने कहा था कि 21 फरवरी को फैसला सुनाया जाएगा। बताते चलें कि सजा के ऐलान के पहले लालू प्रसाद यादव की तबीयत और ज़्यादा बिगड़ गई। उनका ब्लड प्रेशर और शुगर लेवल बढ़ गया। लालू प्रसाद यादव के लिए पिछली सुनवाई के दौरान कोर्ट में भारी सुरक्षा का इंतजाम किया गया था, लेकिन आज केवल उनके समर्थक, पार्टी के बड़े नेता, अधिवक्ता और मीडिया का जमावड़ा कोर्ट के बाहर रहा। उधर पटना में राबड़ी आवास के बाहर सुबह से ही मीडिया का जमावड़ा लगा रहा तो राजद कार्यालय के बाहर भी सन्नाटा पसरा रहा। लालू प्रसाद यादव को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सजा सुनाई गई। लालू प्रसाद यादव रिम्स के पेइंग वार्ड से इससे जुड़े रहे। वहीं इस मामले में जेल में बंद दूसरे आरोपियों के लिए होटवार जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था की गई थी। यहाँ एक बड़ी एलईडी स्क्रीन पर सभी दोषी अपना फैसला सुन रहे थे। अब जरा एक नज़र डालते हैं चारा घोटाले के पाँचों मामले में लालू प्रसाद यादव को कितनी कितनी सज़ा मिली है। तो अब तक सबसे अधिक सज़ा दुमका ट्रेजरी मामले में सबसे ज़्यादा सज़ा यानी सात साल की सज़ा पहले ही LALU YADAV को मिल चुकी है। यह मामला दुमका ट्रेजरी से तीन करोड़ तेरह लाख रुपए की अवैध निकासी का था। इसके अलावा 2013 में चाईबासा ट्रेजरी से सैंतीस करोड़ सात लाख रुपए की अवैध निकासी में पाँच साल की सज़ा लालू प्रसाद यादव को हो चुकी है। उसी तरह वर्ष 2017 में देवघर ट्रेजरी से 80 लाख की निकासी में साढ़े तीन साल की सज़ा लालू प्रसाद यादव को हो चुकी है। वर्ष 2018 में चाईबासा ट्रेजरी से 33 करोड़ सड़सठ लाख रुपए की अवैध निकासी पर पाँच साल की सज़ा LALU YADAV को पहले ही हो चुकी है। अब पाँचवें मामले में डोरंडा ट्रेजरी से एक सौ उनचालीस करोड़ 35 लाख की निकासी मामले में लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की सज़ा और 60 लाख रुपए जुर्माना सुनाया गया है। बहरहाल लालू प्रसाद यादव के वकील का दावा है कि ऐसे ही मामले में लालू प्रसाद यादव चूँकि पाँच साल की सज़ा काट रहे हैं, कोर्ट के अनुसार सभी सजाएँ साथ साथ चल रही हैं। ऐसे में लालू प्रसाद यादव चूँकि पहले ही आधी से अधिक सज़ा काट चुके हैं तो उन्हें हाई कोर्ट से जमानत मिल सकती है। लालू प्रसाद यादव अपने स्वास्थ्य और पहले काटी गई सज़ा को आधार बनाकर उच्च न्यायालय में जमानत की अर्जी डाल सकते हैं। Bureau report, Vimarsh news.